हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Oppo Find N3 flip Android mobile phone में आप जो है अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो इसके प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले ना आपको आपको अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करना है एक बार, ठीक है। रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। तो आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है, इसे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब यहाँ पर आपको जो है ना कुछ और भी सॉल्यूशन यहाँ पर आपको बताता हूँ। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का ये जो आपका ब्लूटूथ होता है ना, अगर ये किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो आपको अपने फ़ोन का ब्लूटूथ बंद रखना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको ये भी चेक करना है कि आपके फ़ोन का जो एयरप्लेन मोड है ये भी आपका बंद रहना चाहिए, अगर ये चालू है तो इसे भी आपको बंद रख कर देना है, ठीक है ना। तो ये आपको कुछ सेटिंग्स आपको ध्यान रखनी है, ये आपकी अगर चालू रहती है तो आपको इससे जो है ना फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो है ना अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि हमारे फ़ोन के स्पीकर में जो है थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसकी वजह से हमारे फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है। तो अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है किसी ब्रश से, ज़्यादा ताकत नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं और आपके फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल ख़राब हो सकता है। तो इसलिए आपको जो है अपने फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है ना। तो दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन का सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में भी कुछ कमियां आने लगती हैं, जिसमें से एक स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम होती है। तो आपको जो अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर कैसे चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है, इसके लिए आपको जो है ना सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको जो है ना सबसे ऊपर की साइड है सर्च आइकन का ऑप्शन टैप करना है। तो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट या फिर सॉफ्टवेयर अपडेट यहाँ पे लिखना है, ठीक है। आपको नीचे की साइड ये सिस्टम अपडेट का ऑप्शन शो होगा या फिर सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो होगा, इसे आपको टैप करना है। आपका फ़ोन आपको डायरेक्टली ना सॉफ्टवेयर अपडेट के इस पेज में लेकर आएगा। आपको इस पेज में कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होगा वो आपका अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बताए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी अगर आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए आपके फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है ना आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपके स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना ही पड़ेगा।